Delivery होने से कुछ घंटे पहले या कुछ टाइम पहले एक बहुत बड़ा लक्षण होता है जो महिलाओं में दिखाई देता है। कई बार ऐसा होता है कि आपको labour pain बाद में स्टार्ट होता है, लेकिन उससे पहले एक बहुत बड़ा लक्षण होता है जिसमें अगर वो लक्षण आपको दिखाई दे जाए तो आपको बिल्कुल भी देर नहीं करनी है, आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, वरना इसमें कई बार रिस्क भी हो सकता है। अब वो लक्षण है कि pregnancy के दौरान जब आपका बेबी आपके पेट में होता है तो उस टाइम वो एमनियोटिक फ्लूइड की एक थैली से ढका होता है, यानी कि उस थैली के अंदर होता है। अब ये थैली क्यों बनती है? ये बच्चे को सुरक्षित रखने के लिए होती है। और लेबर की जब शुरुआत होती है तो ये थैली फट जाती है। अब इसका जो बेरंग दिखने वाला पानी होता है, यानी कि वो उसमें कोई कलर नहीं होता है, वो बाहर आने लगता है आपके बच्चेदानी के मुंह से। पानी की ये थैली फटने के तुरंत बाद आपको हॉस्पिटल चले जाना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि आपको पेन नहीं शुरू होती है, आपको म्यूकस प्लग नहीं आता है, जैसे कि म्यूकस प्लग जब निकलना शुरू होता है तो वो पिंक कलर का हो सकता है, ब्राउन कलर का हो सकता है, या उसमें खून के धब्बे भी हो सकते हैं। तो ये सब एक लक्षण होता है जिससे एक महिला समझ जाती है कि अब डिलीवरी होने का समय आ गया है और वो डॉक्टर के पास जाती है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपको दर्द नहीं होगी और ये म्यूकस प्लग बाहर नहीं आएगा, अचानक से आपकी पानी की थैली जो है जिसमें बच्चा सुरक्षित है वो थैली फट जाएगी। तो अगर आपके साथ ऐसा होता है कि पानी की थैली फट जाती है, बहुत ज़्यादा आपको पानी बाहर आने लगता है आपके सर्विक्स से, यानी कि आपके बच्चेदानी के मुंह से बहुत ज़्यादा पानी आने लगता है, तो आप समझ जाए कि वो थैली फट चुकी है और ऐसे में आपको बिल्कुल देर नहीं करनी है, तुरंत आपको डॉक्टर के पास जाना है। और पूरी उम्मीद ये रहती है कि ऐसे में normal delivery हो जाती है अगर आप जल्दी डॉक्टर के पास पहुंच जाएंगी। देर हो जाएगी तो फिर आपको रिस्क हो सकता है, आपके बच्चे को रिस्क हो सकता है, क्योंकि जैसे ही पानी की थैली फटती है तो बच्चा उसी में सुरक्षित है और अगर वो देर तक पेट में वैसे ही रह जाएगा तो फिर बच्चे को कई सारी गंभीर समस्याएं हो सकती हैं, बच्चा गंदा पानी भी पी सकता है। तो इसलिए ऐसी कंडीशन में बिल्कुल भी देर मत करना, ये बहुत बड़ा लक्षण है। ऐसा लक्षण दिखे तो तुरंत हॉस्पिटल जाएं।